वह हैलो प्यारे बच्चों बहुत बहुत स्वागत है आपका पुन्हार डिपेस लार्निक पॉइंट पर आज की स्क्लास में हम जानेंगे A-B का होल क्यू यानि की A-B-Q-3A-B कोश्टक में A-B इस पे आदारत जितने भी आपके प्रशन होगे नेक्स्ट एक्सरसाइज में उन सारे कुश्चनों को हम बारी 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 करते चलेंगे तो चलिए सबसे पहले हम इस फॉर्मूले को जानते हैं कि किस प्रकास से यह ड्राइब हुआ है तो देखो आपका यह है आपका A-B का होल क्यू इसको हम कैसे लिख सकते हैं इसको हम ऐसे लिख सकते हैं A-V और इधर A-B का होल स्कॉयर इतनी बात आपको समझ में आई यानि कि हम इसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं क्योंकि इस पे तीन पावर चड़ी हुई है तो दो हमने यहां लिख दी है और एक पावर वाली इधर है तो पूरी-पूरी हमारी इसको हो रही है अब हम क्या करेंगे A-B का होल स्कॉाइर का मैंने फार्मूला पताया था बताओ बताओ हंं बोलो A-B sqa też 2AB तो पहले हम इसका formula open कर लेंगे क्या a-b यह लिख दिया मैंने और इसका हम खोल लेंगे a square plus b square और माइनस का 2ab इतनी बात समझ में आई आई आपको अब हम क्या करेंगे पहले हम इसका multiply इस सम में कर देंगे और फिर इस बी का multiply इस पूरे में कर देंगे तो सबसे पहले हम क्या करें ऐसे लिख दें ए और multiply किसमें a square plus b square और माइनस का 2ab में अब दोगों यहां पर क्या लगा हुआ है माइनस तो माइनस b और फिर इसका multiply b का इस पूरे में हो जाएगा तो a square plus का b square माइनस का 2ab हमने कुछ इसमें ज़्यादा खास नहीं किया है बस इतना किया है कि a का multiply इस पूरे में कर दिया है और इस b का multiply माइनस लगा कि यहां पर इस पूरे में कर दिया है अब हम multiply किया नहीं है बस उनके साथ लिखा है चिपका के लिखा है अब अंदर multiply करते से ले कि यहां पर हो जाएगा आपका a q क्योंकि दो है इस पर घात और इस पर जिस पर कोई भी घात नहीं होती इस पर हमेशा एक घात होती है ठीक तो इस पे घात देखो एक है तो एक और दो यह कितना हो गई यहां पर तीन हो गई अब इस एका मल्टिप्लाइस बी में होगा तो पिलस ए बी स्क्वाइर ठीक है क्योंकि इसमें हम पहड़ा बगार नहीं पड़ते हैं सीधा अच्छरों को चिपका देते हैं मुल्टिप्लाइस ऐ हम बी स्क्वाइर होगा अब दोब यहां पर स्वाइक आप अफ्र शमी नहीं तो भी स्क्रेमनी से टो ए सक्वायर अब माइनस इस बी ज़ोरा ईस में होगा नहीं तोधीर के स्क्रेमने ए में होगा तो यहां पर हो जायाकर क्या ए स्क्वायर अब सकते हैं लेकिन हमने सबाहल के एक बाद दम ना तो आप sqware लिखेंगे हम इसको a b x 6- square जब्ही माइनस का म्ल्टिप्लाइख प्लस से हो तो हमें से जाद रहाइं को प्लस माइनस जहां मिलेंगे माइनस बना देगा तो यहां पर आपका माइनस लगा देंगे अब B का multiply b से होगा, तो दोको हमने का हर एक पर कितनी होती है, एक होती है, तो एक power यह है दो power यह है, कितनी हो जाएंगे? तीन power हो जाएंगे, तो यहांपर लिख देंगे हैं, B, Q, अब minus का multiply minus से होगा, तो यहां पर हो जाएगा आपका पिलस, बी का multiply इस a b से तो तो को 2 a अब भी एक यह है एक भी यह है कितना हो जाएगा b square इतनी बात आपको समझ में आ गई अब हम क्या करेंगे कि जो चीज़ें जोड रही होना जोड लेंगे जो चीज़ें घट रही होना घटा देंगे और आपका फार्मूला जो लिखा है ना aq-bq-3ab कोश्टक में a-b वो बस आपका आगया यहां पर आगया तो देखो aq लिख दिया अब यहां पर क्या है माइनस का bq तो माइनस का bq क्यूकि पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ कि सबसे बड़ी घात फिर उससे छोटी घात इस सीकेंस में हम चीजों को लिखते हैं घात तो समझते हो ना सबसे जो उपर उस पे लगी होती है पौबर की रूप में अच्छा उसके बाद देखो a square b और कहीं पर है एक देखो यह है a square b तो देखो दो तो यह है और एक यह है तो यहां पर कतनी हो जाएंग अब आपका देखो यहां पर a b square दो यह रही और a b square एक यह रही तो a b देखो इसके आगे plus का चिनल लगा है और इसके भी आगे plus का चिनल लगा है तो 2 और a कितने होई 3 ठीक है अब हम क्या केरेंगे इसमें सिंपल सी बात आपको समझना होगा कौमन किसे कहते हैं कॉमन हम इस SARAH को हूआँ हो जो दोनों जग knocked या फिर तीन जगे पर तीनों जगे पर फाइजाती हो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे, मैं इस कैमरे में दिख रहा हूँ और ऐसे ही 10 कमरे हैं और दसों कमरों में हरे कमरे में कैमरा लगा हुआ है, अब मैं एक कैमरे के सामने आउगा, तो क्या होगा, सभी 10 कमरों में मेरा फोट्टू जाएगा, यानि कि मैं हर एक कमरे में common हूँ बात समझे में आई अब मैं इस front man camera से अलग हट जाओंगा तो क्या होगा हर एक कमरे से मैं हट जाओंगा इसका मतलब common चीज एक जगह से अगर हम उसको common लेते हैं तो जितनी जगह पर होगी वहां से वह बापिस हट जाएगी अलग आ जाएगी अब इसको हम समझते हैं ठीक है देखो ऐसे करके a q minus का b q minus का इसको हम कैसे लिख देंगे देखो ऐसे लिख देंगे हमसे 3 a b और गोड़ा b क्योंकि sorry इसको हम ऐसे लिख देंगे 3 a b गोड़ा a क्योंकि देखो a यहां पर double थी तो एक तो इस a b के साथ आगई तो 3 a b अब यह double है तो इसलिए मैंने यहां पर लिख दी अलग इतनी बात clear आ गई मैं आपको क्यों कर रहा हूँ वो आपको समझाने के लिए अच्छा पिलस इदर भी वो इची लिख देंगे 3 a b और गोड़ा b क्योंकि b हाँ पर double है whole square है b का b का square है तो यहां पर b हाँ पर हो गई अब देखो कौन कौन सी चीज common हमारी हो गई यह 3 a b और 3 a b common हो रही है अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे कैसे a q minus का b q minus का 3 a b कोश्टक से बाहर निकाल लिया अब रह क्या गया यहां पर e रह गया a और क्या रह गया b और यहां पर क्या देखो यहां पिलस का चिन्न आपने का minus क्यों लगा दिया तो भाही यहां पर minus मैंने common लिया है जब भी यह minus इसके अंदर जाएगा तो minus minus पिलस बना देगा तो minus को बहार लेंगे इसलिए हमने यहां पर minus लगा दिया है और उपर जो आपका formula लिख रखा है वही आ गया मेरे प्यारे लाड़ ले तो आप इसको लिख लीजिए अच्छे से अगर आपको समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक भी कर दो अभी अभी फिर भूल जाते हो तुम ठीक है तो इसको आप अच्छे से नोट डाम कर लेजेगा अब आपने ये वाला formula समझ लिया अब आप इसी formula से आपकी exercise का पहला question यहां पर कर रहे है मैं आपको guarantee देता हूँ कि अगर आपको formula समझ में आ गया है और नहीं भी समझ में आया है तो भाई इस formula को आप देखते चले जाएंगे और बैसे बैसे उस value को रखते चले जाएंगे आपका answer चिंट कदमों में आपके पाश होगा देखो कैसे इस प्रकार से यहां पर एक ही जगह पर इसको मैं ऐसे लिख दूँ X-7 का whole Q ठीक है तो X की जगह पर यहां पर क्या है A है एक ही जगह पर X है और B की जगह पर यहां पर क्या है 7 है ठीक है तो कह रहा है A Q तो मैंने क्या कर दिया X Q फिर कह रहा है B Q तो मैंने क्या कर दिया 7 का whole Q कर दिया माइनस कह रहा है 3 A B तो हमने 3 लिख दिया A का मान कितना है X है B का मान कितना है 7 है तो 7 लगा दिया फिर कह रहा है A माइनस B तो मैंने भी कर दिया लो x-7 बात समझमाई इतनी समझमाई तो आगे देखो तो देखो x cube minus 7 का cube करते हैं तो 7 का cube आपको x से लेके 20 क्यूब आप याद कर लो ठीके तो 7 का cube कितना होगा 343 minus 3 का गुणा 7 में होगा पहले x में नहीं 7 में 3 सत्य होता है बेटा 21 और x को 7 चिपका दो और x माइनस का 7 इतनी बात आपको समझ में आगे होगी अच्छा तो x cube minus का 343 minus का 21 का गुणा बेटा x से होगा 21 x स्क्वेर हो जाएगा 21 का गुणा 7 से होगा अब देखो minus यह है minus यह है जब-जब minus minus से टकराएगा प्लस हो जाएगा minus minus से टकराएगा प्लस हो जाएगा तो यहाँ पर minus minus क्या हो जाएगा प्लस 21 का गुणा 7 में होगा 21 सत्य एक सो से है तालिस होता है 7 में आपका x से चिपका हुआ है हम भी x को चिपका देंगे और वही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा मेरे लड़ले लेकिन आंसर आपका अभी नहीं हुआ है क्योंकि मैंने आपको ये बात बताई कि हम सीकेंसे लिखते हैं क्रमबद वाई क्रमबद है ना तो क्या करेंगे सबसे बड़ी घाते पहले उसके बाद उससे चोटी घात उससे चोटी उसके बाद उससे चोटी घात और उसके बाद आपका सबसे बिल्कुल जो एक्स है नहीं वो आपका क्या हो जाएगा अंसर हो जाएगा बस समझे मागी अगर समझे मागी है तो जल्दी से से नोट डाउन कर लेजिएगा अगला कोशिन आपका इस प्रिकार से है देखो पिछला वाला जो घा नम्मर वाला कोशिन है उसे आप खुद करिएगा वो बिल्कुल सेम इसी पैटरंग पर है तो मैं इस कोशिन को कर रहा हूं 3P माइनस का बन अपॉन फोर क्यू का होल क्यू ठीक है बस इसी में फुट करेंगी देखो यहाँ पर एकी जगहे पे आपका है 3P और बी की जगहे पे यहां पर 1 upon 4 Q कुछ नहीं है बस चुटकी सा सवाल है देखो AQ यानि की हम कहेंगे 3P का whole Q माइनस BQ बन अपॉन 4Q यानि बन अपॉन 4Q का whole Q हमने इसका भी होल की कर दिया अब है 3AB तो देखो 3A का मान कितना है 3P 3P और B का मान कितना बन अपॉन 4Q फिर के कह रहा है कोश्टक में बंद कर दो A-B की तरह है यानि की बिल्कुल सेह में यही लिख दो अधर यानि की कितना 3P माइनस का बन अपॉन 4Q इतनी सी बात है अब इसको आप स्वाल्ब कर लेजेगा 3 का Q होता है बटा 27 पी का PQ हो जाएगा माइनस 4 का करोगे बन अपॉन 4 चार चाओ का 64Q इस Q का भी होल Q हो जाएगा ठीक है माइनस तीन तीया 9 और बटे यहां पर 9 क्या है P है और बटे में क्या है 4Q है उसके बाद में क्या 3P-1 upon 4Q इतनी शी बात है अब आपको एक step रह गया है इसका step का multiply हम इसमें करेंगे अब तक हमने सिर्फ तो सिर्फ formula open किया था तो देखो इसमें क्या करेंगे हम 27PQ-1 upon 64Q-9 27P बट्टे दो एक पी एक पी एक पी एक पी एक पी एक पी स्कुर्ण और नीचे कुछ है इसके एक माल लो तो इसका multiply से में हो जाएका 4Q अब माइनस का multiply स्माइनस से होगा तो यहां पर माइनस माइनस क्या बन जाएगा पिलस क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जब भी माइनस माइनस से मिलता है तो पिलस बन जाता है तो यहां पर माइनस माइनस से मिल ला तो पिलस हो जाएगा तो 9 का multiply P से होगा तो यहां पर हो जाएगा 9P बटे यहां पर 4Q का multiply 4Q से हो रहा है तो यहां पर 4, 4, 16 हो जाएगे चार का multiply 4 से 16 हो गया Q का multiply Q से होगा बताओ कितना होगा हाँ तो आपका हो जाएगा Q square यानि Q का multiply Q से कर रहे हैं तो आपका हो जाएगा Q square आपका यही answer होगा अगर यह answer आपका match नहीं कर रहा है तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं क्या 27PQ माइनस का इतना लिख सकते हैं कतना 9P बट्टे फोर क्यू वो इस टक में 3P माइनस का बन अपन फोर क्यू और यहां माइनस का बन अपन चौशाट क्यू ठीक है इतनी भी बात आप लिख सकते हैं यह भी आपका answer हो शकता है बात समझ माई हम बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अगला कोशन आपका इस प्रकार से है X माइनस बन पॉन X बरावत 24 बट्टे 5 तो XQ माइनस बन पॉन XQ का मान बताईए तो देखो इसमें आपको गवराने की कते जरूत नहीं है देखो क्या है इसमें कि यहां XQ माइनस बन पॉन XQ यह बात पूची गई है को शर हम कैसे बताएं तो ऐसे बताएंगे आप देखो यहां पर Q है तो इसका मतलब यह कि इन नंबर्स का भी हम क्या करेंगे दोनों तरफ होल क्यू करना है है ना तो दोनों तरफ गण करने पर है ना गण करने पर तो गण कर दो इसका तो X-1 अपॉन एकस का होल क्यू बरावर 24 बटे 5 का होल क्यू अब मैं आपको बता दू एक बात कि गण किसे कहते हैं गण कहते हम जो तीन घाचड़ा देते हैं उश्य को हम घण कहते हैं समझ में आई अगर आपको नहीं समझ में आये तो आप समझ लेजाएगा इसको तो बढ़ते हैं इसको आगे ठेक है तो देखो इसका हूल क्यूं करोंगे तो क्या होता है सूत्र यह होता हपका यह की जगह x अबdock की बन पूर एक्स से तो देखो AQ माइनस BQ माइनस 3A और B, B की जगए क्या है? X है, A की जगए X है, बन पून B, फिर क्या कोश्टक में A माइनस B, तो क्या हम X माइनस बन पून X कर देंगे, और बराबर, अब है आपका 24, 24 का होलकी कितना होता है? तो 24 का होलकी होता है, 13,824, बटे, 5 का कितना होता है? 5 का होता है, 125, यह आपको याद करने होंगे, यानि कि 24 का मल्टिप्लाई, जब हम 3 बार करेंगे, तो इस प्रकार से आपका 13,824 बनेगा जाके, अच्छा, तो आप देखो यहाँ, X से X कर जाएगा, तो आपका बचे का क XQ माइनस बन अपन XQ माइनस का 3, अच्छा, एक बात और बता दू मैं आपको, X माइनस बन अपन X बराबर, X माइनस बन अपन X बराबर कितना दिया है? 24 बटे, 5, यहाँ कितना लग देंगे? 24 बटे, 5, और इधर कितना है? 13,824, बटे, 125, अब यहाँ पर, XQ माइनस बन अपन XQ माइनस, 24 बचे कितना होता है? 72 बटे, 5, और बराबर, 13,824, बटे, 125, अब आपका XQ माइनस का बन अपन XQ, बराबर, 13,824, बटे, 125 हो जाएगा, और पिलस में वैल्यू, 72 बटे, 5 हो जाएगी, ठीक है? यानि कि जो माइनस की वैल्यू दर जाएगी, तो यह पिलस में हो जाएगी, अब मैं क्या करूँगा? इनका हम LCM लेंगे, LCM का मतलब लासा मासा, ठीक है? लासा मासा नहीं होता है, लासा होता है इसका, तो हम इसका लासा लेंगी, तो इदर नीचे लिखूँगा तो चीज़े आपको समझी में नहीं आएगी, तो हम क्या करें? इदर लख दे रहा हूँ उनको, ठीक है? तो एक का गुणा ऊपर वाली संक्यास होगा, तो वो संक्या वैसीक वैस रहेगी, 13824, पिलस, पांच का भाग, अगर हम 125 में देंगी, तो 25 बार जाएगा, क्योंकि ये 25 पंजे 125 होते हैं, और 25 का गुणा हो जाएगा, बहतर में, कर देंगे, 72 मल्टिप्लाइ 25, तो इस प्रक इसको हम जोड देंगे, 4 और 0, 4 हो जाएगा, 2 और 0, 2 हो जाएगा, 8 और 8, 16 हो जाएगा, 16 का छे आजाएगा, और हाशल लगेगा आपका, 1 और एक और तीन हो जाएगा चार और एक हांसल वाला पांच और एक और एक प्रत नहीं रहेगा यहां पर आजाएगा आपका 125 यानि कि यह वैलू जो है आपकी XQ माइनस बन अपॉन XQ बराबर आएगी तो इतना आपका आएगा आपका अंसर ठीक है तो फटा पट इसको सब्सक्राबर 82 वैट्टे नो तो XQ माइनस बन अपॉन XQ का मान बता दो सिंपल सी बात है कि आपको होल क्यू करवा रहा है यानि कि इसका फार्मूला ओपिन करवा रहा है तो पहले हम क्या करेंगे इसका फार्मूला ओपिन तो तब करेंगे जब हमें X मैनस बन पॉन X की फिर्फटा हो तो गवरानी की कते जरू होत नहीं है मैं आपको समझा रहा हूं देखो यहां पर हमें मांग रहा है माइनस होना चाहिए तो हम क्यों ना इसको बिलुकुल जस्ट उल्टा करती हूँ हुआ झालया मैं सम्झा रहा देखो है क्या हमने लिख लिए एडर एकस स्क्वायर प्लस बना पॉन X स्कॉायर माइनस का दो और बरावर 82 बट्टा 9 में इसमें इसमें मान का दो कर दिया इदर भी दो घटा दिये कोई फरक नहीं पढ़ा अब तुम कहोगे सर फर्क नहीं पड़ा फिर किया ही क्यों विविस्ता बनाने के लिए उसका सेट अप करने के लिए हमने इसको किया है तो यहाँ पर दोको a square पिलस b square माइनस का 2ab बन अपोन x यानि बन गया ही है क्योंकि x x कर जाएगा तो यहां पर दो एकम दो ही रह जाएगा तो यहां पर फार्मूला बन गया आपका एक्स माइनस बन अपोन x का holy square और बराबर यहां पर आपका ब्यासी माइनस यह एक माल लेंगे इदर इसका नो का गुणा 2 में हो जाएगा तो आपका नो दो नी 18 और बटे फिर नो का गुणा एक में होगा तो नो एकम नो हो जाएगा अच्छा तुम को यह कहां से लिग दिया यह समझ में नहीं आ रहा तो इसको हम थोड़ा अलग समझ लेते हैं तो देखो एकष माइनस बं आपन एक के बटा होली स्कुयर खोलोगें यहां पर तो देखो एकष्कुइर होगा तो एगस कट ऑफ स्क्राइस कर दाएगा तो आपका बचेगा x square plus 1 upon x square minus 2 यानि कि चीज़ें बिलकुल वही बच रही है जो यहाँ पर है already समझे बात तो अब हम जो आपको समझा दिया है इसको मैं मिटा दे रहा हूँ अब देखो यहाँ पर x minus 1 upon x का whole square बरावर 82 में से 18 जाएगा बटा 12 में से 18 जाएगा 4 बचा 10 जाएगा 7 7 जाएगा तो 4 बचा 6 बचा यहाँ पर रहा गया 9 तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं हम इसको इस प्रकास से लिख सकते हैं कि x minus 1 upon x बरावर यहाँ पर यह चीज अंडर रूट में आ जाएगी यानि कि 64 बचा 9 यानि कि यह मान है आपका 8 का वर्ग है और यह value है वो है 3 की ठीक है अब देखों यहाँ पर x minus 1 upon x बरावर 8 बचा 3 आ गया जैसा कि पहले वाले question में दिया था x minus 1 upon x बरावर आपको 24 बच्टे 5 है तो आप x q minus 1 upon x q का मान बताईएगा यह बिल्कुल same condition बैसे ही आ गई ठीक है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर हम समल के लिख दे बन अपॉन x बरावर 8 बच्टे 3 इतनी condition है और यह वाली बात आपको पूची गई है तो आप क्या करेंगे इसका समीकरफस्ट डालने समीकरफस्ट का है ना समीकरड एक का दोनों और ठीक है दोनों क्या करोगे घन कर दो घन करने पर तो देख x-1 अपॉन x का होल की बरावर 8 बच्टे 3 का 8 बच्टे 3 का साब मैंने भी होल क्यूँ कर दिया बात समझे मैं इतनी अब हम इसका होल क्यूँ करेंगे बटा तो aq- का bq- का 3ab तो 3a का मान केतना है x है देखो आप x q मत रखने लग गया करो यह x है तो x b की जगे बन अपॉन x तो बन अपॉन x फिर कोश्ट अगम क्या a- b तो a की जगे क्या है x है बी की जगे क्या बन अपॉन x तो बन अपॉन x और बरावर 8 का बेटा q करोगे तो जागा 512 3 का करोगे तो आपका बन जागा 27 तो इस परकार से x q minus माइनस बन अपन एक्स क्यूब माइनस एक्स कड़ जाएगा यहां रहा जाएगा तीन अब दोगों एक्स माइनस बन एक्स बरावर कितना वैल्यू है आठ बट्टे तीन तो इस प्रकास से तीन से तीन आपका कड़ जाएगा तो एक्स क्यूब माइनस बन अपन एक्स क्यूब बरावर अच्छा यहां पर बरावर यह माइनस का जो आठ बच गया यह वाला इस आठ को हम उधर पहुंचा देंगे ठीक है जब उधर जाएगा माइनस की वेली तो कैसी हो जाएगी पिलस की तो यहां पर आपका 512 बटे 27 और पिलस का कतना हो जाएगा आठ तो एक्स क्यूब माइनस का वन अफ़ोन एक्स क्यूब बरावर देखो 512 पिलस यहां पर एक मानेंगे और कैंची का कर देंगे गुणा कैंची तो आपने देखी होगी ना जो कट कट करके काटती है तो दे उन कैंचन के तो देख्ज Cornice सव और पांचएक Jeremiah 27 अब इसको हम जोड़ लेंगे 6 और और 2 आठ हो गया 1 और 1 दो हो गया 5 और 2 आपका साथ हो गया और बटे में केतना वह 27 और यहीं आपका क्या होगा अंसर होगा साम यही आपका इसे फटा पट नौंड़ाउन कर लेजिएगा अगर आपको समझ में आ गया है अब आपका अगला कोश्न है चौथा कोशन है कि 98 क्यों कर यह 9.9 का होल क्यों करिएगा 598 का होल क्यों को सरजी इतने लंबे लंबे होल क्यों इतना गुणा तो हमें आता ही नहीं है आपने तुस्सें खाया ही नहीं था कैल्कुलेटर में मोगा ये साथ कर से नहीं दिमागा क्याल कृठ्व की तرह नहीं चला हो ये एक्जाम गेटे बैठोगी संभी मैं आएगा नहीं आया तो मैं आपको ऐसी तरकीब बताऊंगा आप पटा-पट कर लेंगे देखो इसको बिटा ऐसे लिख दो एक तो मारकर चेंज हो गया हमारा इसको आप ऐसे लिख दो कैसे 100-2 का होल क्यूँ यानि कि 100 में से 2 गटा होगे तो आठान में बचेगा नहीं बचेगा अब देखो यहाँ पर कौन बन गया A-B का होल क्यूँ तो इसको बैसे ही खोल दो कैसे करके A-Q यानि कि 100 का क्यूँ माइनस B का क्यूँ तो 2 का क्यूँ फिर माइनस 3 A-B तो 3 A के जगह कितना 100 तो 100 B के जगह कितना 2 तो 2 फिर कोश्ट एक माइनस B लो 100 माइनस 2 बास समझ में आई कुछ तो फिर आगे देखिए अब यहाँ पर 100 का मिल्टिप्लाई कितनी बार 3 बार तो 1 2 1 2 1 2 माइनस 2 का कितना 3 बार यानि कि 2 का जब 3 बार गुणा करेंगे तो 8 हाएगा माइनस तीन दूनी 6 और 2 0 हों 2 0 चिपका दो और यहाँ पर क्या है देखो अठानवे रह जाएगा तो गोड़ा अठानवे 100 में से दो गया अठानवे अब यहाँ पर कितने 0 हो गए 1 2 3 3 0 हो गया तो 3 0 का जोड़ा हो गया 3 0 नहीं हो गया जैने 0 तो 6 हो गए तो 1 2 3 4 5 6 6 0 लगा दिये माइनस अब यह 8 है रहा आठ इसको आठ को ऐसे लिके दो माइनस छे का मिल्टिप्लाई इसमें करता होते को 6 8 होते 48 हासल लगा आपका 4 और 6 नहीं होता चोगन और चोगन और चार कतना हुआ अठावन चोगन और चार अठावन हुआ साहब अब 2 0 है तो 2 0 लगा दिये अब हम क्या करेंगे इस वैल्यू को और इस वैल्यू को पहले जोड़ लो यह उसके बाद गटा देना तो कितने 6 0 है एक दो तीन चार पांच छे माइनस पा 5 8 अठ ऑठ जीरो आठ यह structured एसमें जोड़ दिया आपने कर जोड़ के दिया माइनस माइनुस की चीज़ payment जूर जाती है जोड ठीक है तो इसलिए Rab 7 अब क्या और अब हम क्या करेंगे इस में से इस वैल्यू को गटा देंगी तो आपने का सर जी हमने ऐसे नहीं समझेहा तो ऐसे घटा डालो भईया, इतने क्यों परिशान हो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तो इसको घटा दो, आठ, जीरो, आठ, आठ, और यहां पांच, यहां दे को घटा रहे हैं, यहां दस लेंगे, यहां दस में से आठ आएगा तो, कितना बचेगा, दो बचेगा, यह नौ रहे हैं, नौ में साठ गया तो, एक बचेगा, यहां नौ में से अगर, पांच गया, तो चार बचेगा, यहां पर, नौ में से पांच गया, तो चार बचेगा, यहां पर, नौ में से पांच गया तो चार, अब यहां से पूरे दस में से एक दाही लीती इदर, तो यह 41192 और यही आपका क्या होगा अंसर हो जाएगा सब ठीक है फटापट नोट डाउन कर लीजेगा अब है आपका 9.9 का हूल क्यों तुमको सथी जू हमें जरूर बताए देऊ हमें दसमलत बाले ना आता है तो हम कोई बात ना हम जाए के लिए पड़ाय रहे हैं तो माला है ठी देखो ये 9.9 के लिए 9.9 हमाइसी लिख सकते हैं 10 रुप्या मैसे का करां है क्यों और 10 पैसा गटाए दे और इनको करते लिए क्यों होल की यानि 10 रुप्या मैसे 10 पैसा गटाय दे तो नो रुप्या 90 पैसा बच जाये ये ठेक है 9 उर्पिय 90 पैसा देखर 10 मलब के बाद अगर कोई अंक है उस पर चाहे कितने भी जिरू लगा दो कोई फरक ने पड़ता तो अब इस पर आ जाईएगा करेंगे करिएगा 10 का एक एक ये यह है तो हम यहां पर 0 गाटा दे रहें क्योंकि इसमें बार बार लंभी शंक्या नहीं होगी हमारी ठीक है तो देखो यहां पर 10 का होल की माइनस 0.1 का होल क्यूव माइनस 3AB तो 3AB की जगए 1 ठीक और कोश्टक में 10 में से 0.1 कटा दिया अब इसका होल क्यों करोगे तो 10 का 1000 हो जाएगा क्योंकि 3 बिंदी चड़ जाएगे 0.1 0.3 एंक बाद 001 क्योंकि 1 2 3 3 बार गुड़ा होगा इसे करके 0.1 गुड़ा 0.1 तो यहां पर कितने दसमेलाव है एक दो तीन एक दो तीन गोगे तर अब दो लगा दिया है आप तो इस पर कास से यहां पर हम इसका दसमेलाब लगा देते हैं हम इसको पहली मिटा रहे हैं ठीक है अब देखो अब आपका यहां पर माइनस का तीन कोणगा दसमें होगा तो तीन धाई तीस हो जायेगा लेकिन दसमेलाव एक अंक बार देते हैं यहां पर दसमेलाव लग जाएगा फिर इसमें हाँ पर आपका करके नहीं रहाएगा नाइन पॉइंट 90 हो जाएगा अब आगे 1000 में से माइनस 0.001 माइनस 3927 27 के शाथ होते हैं हाशल लगा आपका दो 3927 27 और 2 कतने होते हैं 28 और 1 29 अंक कितने बाद हैं कितने इंक बाद हैं एक अंक बाद हमें आपके अपर दिसमेलब लगा देंगे अब हम क्या करेंगे चीजों को जोड़ लेंगे तो 1000 माइनस देखो यहां पर कितनी वेली जोड़ जाएगी है 29 अब वह यहां पर यह तीन अंक बाद है तो एक दो क्योंकि दिसमेलब बाद कितने इंक हैं तो हमने यहां पर देखो जीलो और वन हो जाएगा जीलो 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 हो जाएगा साथ और जीलो साथ हो आपकी इतनी आजाएगा अब आपके एक हजार में से घट आएंगे तो ऐसे करके डाले बिल्कोष से सरल कंडिसें से एक हजार लिख लें पूरा यहां पर फिर उन्तीस च्यों रुपए हैं पूरे उन्तीस लेकि लिए और दस मलब के बाद कितना सब्सक्राइब यहां नो बचेगा नो में से साथ जाएगा तो आपका डो बचेगा यहां नो में से नौ जाएगा जीरो बचेगा यहां पूरा दस था दस में से एक निकले गया तो यहां पर आपका नो बचा यानि कि 970 रुपया 20299 ठीक है यह इसकी आपकी वैली होगी यह आपका करेक्ट अंसर होगा आप तुम कहें हो सर जी तुमने दो यंकन वाले तो बताया थे तीसरे अंकवार और बताया तो तब हम जाना है कि A- को ओल कु तुम दे काल देता होगी तो मैं तुम अब बताये दिरें तो कैसे निकलाएं है या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं 600 में से बटा अगर हम दो घटा देंगी तो आपका 508 में पे बच जाएंगा निए बच जाएंगा तो 600 में से 2 घटा दिया को बिल्कुल जाए की त तो 3 A को मान केतना हुआ 600 है तो 600 लगा दी है गुड़ा बी बी का मान केतना है दो है तो दो रिख दी है फिर यहाँ पर 600 माइनस दो लिख दे ठीक है अब हम बिलकुँ सौर्ब कर लिए 600 को देखो 2666 का 216 होता है तो हम यहाँ पर लिख दिए 216 किते 0 दो जीरो तीन बार यानि की दो तीया 6 एक दो तीन चार पांच छे चिजिरो लगा दी है माइनस दो का करेंगे तो आठ माइनस तीन चाक ठारा ठारा दूनी 36 और 36 यहाँ पर दो जीरो है और फिर उसके बाद तीन चाक अठारा अठारा दूनी 36 सही है और गुड़ा 600 माइनस दो आप तुम कहां सारी 600 माइनस दो 98 तुम लिख सकते लेकिन हमें 98 का मल्टिप्लाई 36 में करना थोड़ा सा कठिन पड़ता इसलिए हमने उसको नहीं लिखा तो हमने यहाँ पर 216 लिखा है एक दो तीन चा अच्छा अब हम इतने का मल्टिप्लाई इतने में कर लेंगे तो दो लिखाई आपका तो दो जीरो यह हैं दो जीरो यह है तो दो जीरो पहले लो एक दो तीन चार चाट जीरो आपके चेका में चेचिंग 36 चेतिया 18 ना हम्राई गोर ता 15 तो कितना हुआ 2021 दो सोला और माइनस का 35 जोनी होता बहीi 12 और माहाँ मैनस क्या हयागा पिलस हो जायगा 72 और लिखो कितना दो जीरो यह हमने हपने अपय लगा दिये ठीक है अब क्या करेंगे कुछ नहीं करेंगे जैसा करते हैं बैसा करेंग वैल्यू को इसमें जोड दीजेगा तो दो वन सिक्स एक दो तीन चार पांच छे माइनस अब वह इस आठ को इसमें जोड़ दो दो सोला कितने जीरों है चार एक दो तीन और लास्ट में आठ लगा दूशी में और पिले इसका अपना बहत्तर तर सो ठीक है अब हम क्या करेंगे पहले इस वैल्यू को इस वैल्यू में से गटा दो बढ़िया रहता जब जब हम इस पूरी वैल्यू को इसमें गटा दे तब अब कोई फरक नहीं पड़ता चलो यहां से अगर हम इस वैल्यू को गटाएंगे तो देखो यहां ऌशेटाब गया तो आठ बच्चा यहां पर आपका छे रह गया छे में से दो गया तो आपका चार बच्चा और यहां पर बांकी की संक्यां बिल्कुल वैसे की वैसे लिख देंगे अब आपका कितना है संसे फाला एक सत्रह क्यों करीजेगा एक सत्रहां गार ऑर यहां पर नोब्कुल है यहां पर ग्यार ओकना हना है और क्या साफ उसको पर नॉन कर लिजेगा थोड़िग्हाँच हो गई है आपके यहाँ पर चार नहीं आएगा और यहां पर भी आपका तीन आएगा बाकि यहाँको नौंग नॉन को लिजिए कैप कोशन नमबर पांच का कोशन यह है कि एक्स-7 का माइनस-7 का होल क्यू आप निकालके दिखाईएगा तो कुश नहीं है आप इसका खोलेगी इसका खोलेगे जो आपका रिजल्टा है वह आपका अंसर होगा देखो इसको उपन करते हैं एक्यू यानि कि एक्यू माइनस साथ का होल की करेंगे ए प्लस एक्यू के बाद प्लस बीक्यू यानि कि यहां पर प्लस का फर्मूला है और एक बार माइनस का है तो भई प्लस का फर्मूला क्या होता है प्लस का फर्मूला होता है एक्यू प्लस बीक्यू प्लस थिरी ए और बेखना सत है और फिर कुष्टक में अपिलस बी और मैनिस क्या होता है एक चुड़ और फिर कोश्थक लगा दे रहें यहां पर एकिव माइनस का बी क्यों मैनस का तरी ए बी और कोश्टक में एकस माइनस का 7 और यह पूरा बंद कर दिया तो देखिएगा एक्यू पिलस साथ का करेंगे तो 343 हो जाएगा आपका पिलस तीन सकते 21 एक्स हो जाएगा और यहां पर एक्स पिलस का 7 हो जाएगा और माइनस का यहां पर माइनस अंदर जाएगा तो क्वे साथ क्वा हो जाएगा और माइनस माइनस अफिलस हो जाएगा कितना एकटी सथ 148 कि पलस एक किस गुना एक्स मुना तो एक से сकेड actualip differentiate Q साथ में करेंगे dark esso 147 हो जाएगा माइनस पादे CQ अब प्लसका 300 237 सबक्राइज 121 001 में होगा जो health are the किसके उना साथ में होगा तो एक के सत्य 147 एक्स हो जाएगा ठीक है बात समझ में आई की नहीं आई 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 आपके लिए बहुत अच्छी बात अगर आपको समझ में आ गई है तो तो देखो यहां पर आपकी कुछ चीजें माइनस हो रही है कौन कौन सी चीजें माइनस हो रही है तो देखो यहां पर 147 से 147 कट गया एक्स क्यू से एक्स क्यू कट गया जो बचा वो लिख दो देखो 21 6 स्कूर बच्छा 21 सकूर यानिकि 21 स्कूर नहीं होता वैयलीस एक्स इसकूरर तम्हारा सवाल यह भी हो रहा होगा सार एक्स स्कूरर एक्स स्वस्क्वार एकस पे गहाच चार हो गई ना ना हमीशे याद रखो गुड़ा में घातें जोड़ती हैं और जोड़ गटाएं में घातों से कोई मतलब नहीं होता एक जैसी घातें हुए उनको जोड़ दिये जाएगा या गटा दिये जाएगा जो भी वहां पर सुचेसन होगी उसके कॉर्डिंग उनको कर देंगे अब आप 13 आपका 6 होता है और यह एपका होगा उंसर बात समझ माई तो यानि की इसका फिर्टे को आपको अनसर इतना होगा जो आपको दिख रहा है बाकि के आपके जो सैकेंड Estation round और फोर्थ किल्कुष एसलिए जैसा की अभी मैंने गुलिक्शन किया था मैं आपका इसलिए तीस में है यह बट भी को कई कर दो है ऐसं Bijक्यू यानिकि एक्जू हो गया मिलश में कारो जो पाइक अफ्टिश् cannot लेगे प्लस अरृब हो कियो बैलु कितनी है बाइपर कोश्टतक में लिक्दो जो शुरुआत में होती है ठीक है जैड अपॉन थरी अब यह माइनस लगा के वाला लख दो AQ माइनस का BQ माइनस का 3 A और B का मान कतना जैड अपॉन थरी और कोई टक में कतना बाई बाई टू माइनस का जैड बाई थिरी यह बात आपके लिए ठीक है बराबर लगाना ना भूलें बराबर मैं लगा तो बूल दो तो बाई क्यू बट्टे आठ पिलस का जैड क्यू बट्टे 27 पिलस का तीन से तीन कर जाएगा यहां पर बचेगा आपका जैड और कि कितनी बाई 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 टू पिलस का जैड बाई ठीड और माइनस को उसको माइन श्यू अंदर ले जाओ तो यहां पर फोजाएगा ना यहां पर हो जाएगा तीन से तीन कर जाएगा तो हम बचेगा जैड और बाई बट्टे तू और यहां पर आपका बाई अपॉन जैड माइनस तो कोई जैड नहीं है आप यह दो हुआ ठीक है दो और जैड अपॉन थिरी ठीक इतनी बात हमने इसमें नोट डाउन कर दी है सहाब और आगे शॉल्ब कर लो यानि कि इसका गुड़ा इसके इसमें कर दो दोनों में इसका गुड़ा इन दोनों में कर दो तो कर दो भाई बाई थीरी बट्टे आठ और पिलस का जैड थीरी बट्टे 27 इस पर घात है फिर जिसकी बराबर में लिक दो पिलस जैड भाई कैसमें होगा तो जैड वाई स्कॉयर बट्टे यहाँ देको टू है यह जैड है ठीक है यह तू है और यह भी दो आध दो दू नहीं चार हो जा रहे गा जैड़ स्क्वार वाई बट्टे अब फोना 3 नोगा तो यहां पर वह जाए दो तीमित-च्चि ल मा की दो और प्लस का जैड़ कू बट्टे 27 प्लस-क जैड़ वाई कैस्स नहीं हो जो चीजे कट रही नहीं काट दो चारी पैस रहा आफ का डैrent सब्सक्यर सब्सक्राइब एंधों कट्म काट नहीं क्यों तो यह बहुंग नहींग रहा तो यहां पर कितना हो गया तू जैड़ बाई स्क्वार बट्टे फॉर और कोई चीज बची और कोई चीज नहीं बची जैड़ क्यों यह था जैड़ क्यों तो यहां पर क्यों लगा है ठीक है तो दो से दो काड़ दो दो नहीं चार यहां चार है ठीक तो हम इसके लिख दें के तरह तू जैड़ क्यों बट्टे 27 और पिलस का जैड़ बाई स्क्वार बट्टे दो और यही आपका होगा अंसर समझ में आई बात अगर समझ में आई है तो फटा पट नोट डाउन कर लो एकस की माइनस बाई क्यों का फार्बूला यानि इतना अंसर कितना होगा इतने का तो बहुत सिंपल है आपका सवाल कैसे इसका आप कर दो हूल क्यों यानि कि एकस माइनस बाई का हूल क्यों और बराबर चार का हूल क्यों इसका होल क्यों को रोगे तो क्या एक्यू माइनस का बी क्यों ग माइनस का थिरी ये और कोई स्टक में कतना होता है ए मांस कभी और बरावर चार क्यूं क्युन करो तो छा चाब 64 जशुशारत देंगा एकसघो माइनस का भाई क्यूं माटना क्यूं मांन टिरी एक्सक्यमान कतना इतने यानि तीन गुड़ा 84 बरावर 64 और यहां पर एक्सक्यू माइनस का बाई क्यू माइनस का तीन चौक बारा और ती आठ चौबीस और एक पच्चीस बरावर 64 यह माइनस की वेल्यू उधर जाएगी तो प्लस हो जाएगा साब तो मैं इधर लिख दे रहा हूं एक्सक्यू माइनस का वाई क्यू बरावर आपका 64 पिलस कितना 252 इसको जोड़ेंगे 4 और 2 6 होता है 6 और 5 11 होता है 2 और एक हांसल वाला 3 यानि कि 316 आपका है यह क्या होगा आंसर हो जाएगा फटापट नोट डाउन कर लो इसको और इस एक्ससाइज का सबसे लाश्ट कोश आपके लिए देखों यह कह रहे हैं सेविन एक्स मैनस 5 बरावर 6 है एक्स वाई बरावर 9 है तो 343 मैनस एक्स क्यू एक्सोपच्चिस बाई क्यू का मान बताईगा बिल्कुल सैम बैसी करना जैसे अभी आपको पताया है अरे नहीं सर बतादो बतादो हम पर होगा नहीं य सेविन एक्स माइनस फाय बाई का होल क्यू कर दो क्योंकि यहां पर क्यू पूंचा है और चे का भी क्यू तो यहां पर कितना साथ का क्यू कितना हो जागा एक्यू यानिकि साथ क्यू कर दो सेविन एक्स का होल क्यू माइनस पांच का पांच बाई का होल क्यू माइनस थरी यह वाई थिरी एक मान के तना सेवेन एक्स बाई का मान के तना है फाइब आइप पर कोई टेक में करना ए माइनस भी यानि कि सेवेन एक्स माइनस का फाइब आ समझ में आ रहे ही बत यह 5 बने यह पर कोई स्माज़े लो बरावर 6 का हो जाएगा 216 है साथ कितना हो जाएगा 343 एक्स क्यूव माइनस पांच का 125 बाई क्यूव माइनस तीन से 21-25 एक्स पांच और एक्स और यहां पर कितना 7x-5y कितना ने रखा चे तो इसकी वैली को ती न 343 x q माइनस 125 बाई क्यूव माइनस 105 और गुड़ा x बाई कमाद देख लो दिहान से कितना दिया है नो दिया है तो नो रख देंगे यहां पर और गुड़ा 6 बरावर 216 यहां पर आपका 343 x q ठीक है 343 x q माइनस 125 बाई क्यूव माइनस 105 का गुड़ा 9 में कर लो ठीक है तो नो पंजे 45 और नो एकम 9 और गुड़ा 6 और बरावर 216 तो 343 दिख रहा है यहां पर दिख रहा होगा 343 x q माइनस 125 बाई क्यूव बरावर यह गुड़ा अधर कर लो 6 तो 216 पिलस चे पंजे 30 चे चौक 24 और तीन 27 चे निम चौवण चौवण और दो 55 और 56 यानि कि 56,70 को और 216 को आप जोड़ लेना और जितना आज आए उतना कमेंट करके हमारे इस कमेंट बॉक्स में लिख देना और मुझे पता चल जाएगा कि आपने कोशन कर लिया है ठीक है तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में हसते रहिए खेलते रहिए और इसी परकार से पढ़ते रहिए जिससे आप अपनी और देश की सेवा कर पाए मिलते हैं आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहन बंदे मातरम भाई भाई